The big boss विषय, सुशांत। पहले मैं कोई भी न्यूज़ चैनल फ्री में देख सकता था। उस समय मेरे समाचार देखने का पचासी परसेंट से नब्बे परसेंट हिस्सा, मेरे टीवी देखने का लगभग निन्यानवे परसेंट हिस्सा क्रिकेट के समय मौसम को छोड़कर समाचार था, एनडीटीवी चौबीस एक्स सात हुआ करता था। हाल ही में हमारे नेताओं और समझदार, आप और मुझसे, नौकरशाहों ने महसूस किया कि हमें उन चैनलों का चयन करना चाहिए जिन्हें हम पहले से देखना चाहते हैं और केवल उन्हीं चैनलों के लिए भुगतान करना चाहिए। इससे शायद कुछ पैसे बच जाते हैं, लेकिन किसी भी चैनल को देखने की आज़ादी, आजकल आज़ादी एक बहुत ही दुर्लभ वस्तु है और जल्द ही यह डिक्शनरी से गायब हो जाएगी, छीन ली गई है। इसलिए मैंने आज़ादी बरकरार रखने के लिए टीवी देखने के खर्च को दोगुना करने के बजाय एनडीटीवी को चुना। कल एनडीटीवी पर रिया का इंटरव्यू था। मैं 10 मिनट से ज़्यादा नहीं देख सका। यह उन 10 मिनट के भीतर भी केवल शब्दों, अवधारणाओं, इच्छाओं, संबंधों की पुनरावृत्ति थी। मैं न तो सुशांत का प्रशंसक हूँ, मैंने बद्रीनाथ, ब्योमकेश जैसी उनकी कुछ फ़िल्में देखी हैं। वह उनमें अच्छे हैं और न ही मुझे मौजूदा सिस्टम पर कोई भरोसा है जो किसी ठोस कार्रवाई की तुलना में अधिक शेखी बघारते हैं। हर कोई कहानी का आदी है, हर कोई शामिल है। बिहार, महाराष्ट्र, केंद्र, सीबीआई, एससी, राजनेता, जनता, आप नाम ले, उनकी रुचि है। शायद मेरे जैसा अजीब आदमी दिलचस्पी नहीं लेगा। मेरे लिए सुशांत पर कवरेज प्रसिद्ध बिग बॉस रियलिटी शो की तरह लग रहा है। मैं समझता हूँ कि बिग बॉस की टीआरपी बहुत अधिक है और यह 10 साल से अधिक समय से चल रहा है। मैंने देखा कि तेरह सीजन समाप्त हो गए हैं और चौदहवीं योजना चालू है। यह भारतीय महाद्वीप की सात भाषाओं में चलाया जाता है, डिजिटल प्लेटफॉर्म पर उपलब्ध है। अगर आप भी बिग बॉस देखने से चूक जाते हैं तो आप इसे विकी या इंटरनेट पर उपलब्ध किसी अन्य विश्वसनीय स्रोत पर देख सकते हैं, या आप इस पर जा सकते हैं। व्हाट्सएप यूनिवर्सिटी। मुझे देखना मुश्किल लगता है, बिग बॉस मेरी समस्या है। मुझे पता है कि ज़्यादातर लोग इसे कमोबेश नियमित रूप से देखते हैं। जब हर कोई यह जानने को उत्सुक था कि सुशांत के मामले में क्या हो रहा है, तो मैं सोच रहा था कि हमारे साथ क्या गलत है। कल 28 अगस्त का रिया चक्रवर्ती के साथ साक्षात्कार का शो मुझे एक सुराग देता है। यह बनने वाला अगला बिग बॉस है। यह चौदह साल तक नहीं चल सकता है, लेकिन फिर भी यह उच्च टीआरपी बटोरने वाला एक बड़ा हिट है। इसमें परिवार है, रोमांस है, प्यार नफरत के रिश्ते हैं, नशीले पदार्थ हैं, टूटे हुए दिल हैं, वीरता है।